आज हम कहां जाने वाले हैं और कौन से जगा हम आपको ले के चल रहे हैं तो वीडियो को बिल्कुल इस्किप नहीं करना बहुत अच्छा वीडियो है और एद का है तीसरा दिन तो आपने भी कुछ सही पैचाना कि हम जा रहे हैं इस्टेशन पर और यहां से हम बैठेंगे अपनी ट्रेन में और आपको ले चलेंगे अपनी सिश्टर के घर मुहमद अली रोड तो यहां पर आप मुझे भी देख सकते हैं तो मेरे हजबेंड मेरे साथ आए द इत का तीसरा दिन तो आई यो जानते हैं कवताने वाले हैं वीडियो इस बिल्कुल नहीख करना और आप मेरी वीडियो को देखते हैं पसंड करते काफी अच्छा लगता है तो बिल आइकन पर प्रेस जयूड ंपılar यह सब करें आपने ओगाना रोड कर देते हैं स्टार्ट यूटूब वाला मैसेज करता है कि आपका चैनल है तो आप अपने आपको थोड़ा दिखाया करें क्यूंकि मुझे कैसे पता चलेगा कि यह आपका व्लॉग है तो इस वज़े से मुझे थोड़ा बहुत अपने चैनल पर आना ही पड़ता है और यह द साओदा अप्रेल तो यहां पर आप मेरी बैंक दस भी देख सकते हैं जो के एकदम होली का रंग लग रही है लेकिन काफी खूबसूरत लग रही थी मेरी बैंक दस और अब पहुंच गया है सेंडस रोग स्टेशन और हमें यहीं जाना है और हमारा बेटी वाला वीडियो यह वाला वीडियो लोगों ने बहुत पसंद किया और मुझे मालू है यह मेरा वीडियो जरूर होगा क्योंकि यह वीडियो इतम यूनिक समय ने बनाया है तो कब शूट हो जाता है ऐसा गुर्खा वगरा मुझे पता ही ने चलता है कैमरा कब स्टार्ट हो गया और मैं कहा शूट कर रही थी और मैंने कहां पर शूट कर लिया मुझे बिल्कूल अंदाजा नहीं था तो अब हम जाएंगे इस्टेशन के बाहर और अब हम पहुंच जाएंगे बहुत टाइम नहीं लगता इस्टेशन से नजदीक में मेरी शिश्टर का घर है सबसे पहले आप एक कै काम से सो रही है और इसकी घर में बहुत ज्यादा इस्ट है यह सब कैट जितनी भी इनके घर में हैं लोग बहुत प्यार करती है और इनको बच्चे की तरह यह लोग समालती है यह हमारे अपने बच्चे नहीं समले जाते हैं और यह कैट कैसे समाल लेती है तो यह लड़की बहुत बहुत करती और इतने सारे फोटू कैट के खीच रही थी अपने साथ अभी इसने उतार दिया है। कैट को अभी गोदी में ली थी और यहां पर इसने कहा मेरी भी वीडियो बनाई है। तो यह मेरी भांजी की बेटी है। यहां पर आप देख सकते हैं मेरे मामू उमानी सभी लोग बैठे हुए हैं और आज मेरी शिष्टर का है बर्थडे जो उनको मिला है गिफ्ट पे गिफ्ट तो सबसे पहले उनकी बेटी उनके लिए गिफ्ट लेकर आई थी तो यह पाकिट और चपल वगारा मेरी शिष्टर के लिए गिफ्ट आया है और उनका कल 15 अपरेल को बर्थडे है तो इन लोगों ने हम लोगों की आने की वजह से बर्थडे 14 अपरेल को ही किया था लेकिन रात को इन लोग सेलिब्रेट करेंगे तो यह पर्स वगारा मेरी जो है सिष्टर की जो बेटी है उनकी बेटी मेरी भांजी तो यह अपनी अम्मी को सब लेकर आई है तो यह पर्स मुझे बहुत अच्छा लगा काफी अच्छा पर्स था और काफी खूबसूरस था तो इस तरीके से जो है बहुत सारे किफ्ट दिये जाते है मेरी शिष्टर को अम्मी को हमेशा प्यार करना चाहिए मा और ब लग रही थी बहुत खुबसूरत लग रही थी चब पलिया तो इस तरीके से कभी भी अपने माबाप का वर्थ डे हो और आप लोग ज़रूर सेलिबरेट किया करें क्योंकि उनको एक अलग खुशी मिलती है कि हमारे माबाप हमारे बच्चे हमारे लिए इतनी अच्छी मतलब महबत करते हैं और हमारा इतना ख्याल रखते हैं तो यहां पर सारी फैमिली बैटी है सबी लोग आये थे और कुछ लोग नहीं भी आये थे तो जितने आये वो मैं आपके शेयर कर रही हूं तो यह मेरा भाणजा उनकी वाइफ यह लोग मेरे घर पे भी आये थे एद के और यह इनके घर के बाहर का वियू और बहुत अच्छा घर है तो यह बहुत अच्छी जगे पर घर decreasing के मुहंममद अली रोड पर एक घर है और मुहममद अली रूड आप जानता है मूमबई का कितना ही फेमस एरिया है और यहां पर घर बग害र कितने महंगे होते हैं आपको अंदाजा भी नहीं होगा तो यहां पर आप मुझे भी देख सकते हैं मैंने अपनी चोटी सी क्लिप लिए और यहां पर मेरे मामू मेरी बहन भांजे की वाइफ को दे रहे हैं इदी So friend, इन लोग बहुत सारी इदी मिली और यह लोग दिखा रहे हैं अपनी इदी भी तो मुंबई में हम लोग हमेशा जाते हैं यानि कि इद के सेकंड डे में अपनी सिष्टर के घर जाती जरूर हूँ और यह तो आज में गई थी तीसरे दिन तो तीसरे दिन भी बहुत अच्छा लग रहा था और मेरी सिष्टर ने का तुम लोग ईद में जरूर आया करो और हम लोग कहीं भी नहीं जाते हैं किसी के भी घर नहीं जाते हैं बस मेरी यही एक सिष्टर है जिसके हम घर जरूर जाते हैं बसे मेरी एक सिष्टर हमारे घर के पास भी रहती लेकिन मैं उसके घर कभी नहीं चाहती हूँ और यहां पर देख लीजिए कि आस तो बहुत अच्छा खाना बना था यानि कि इन लोगों ने खिचड़ा बनवाया था वो भी बाहर से जो कि खाकर बहुत ही मज़ा आ गया था और मेरी शिष्टर ने बहुत सारा किचड़ा हमें घर पर भी दिया था और यह मेरी भांजी का बेटा है और जो मेरी शिष्टर है उनकी बड़ी बेटी है तो उनका बेटा ही है और यहां पर सभी लोग खाना खाने के लिए बैठे हैं काफी अच्छा लग रहा था और अपनी फैमिली में जाना एक अलगी मज़ा होता है सो फ्रेंड यह देख सकते हैं यह बच्चे हमारे घर के ही हैं और आप लोगों ने बेटी वाला वीडियो बहुत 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 पसंद किया क्योंकि मुझे बेटी वाला वीडियो इतना ज्यादा मुझे खुद को भी अच्छा लग रहा था और आप लोगों ने भी बहुत पसंद किया और मेरा चाइनल भी बहुत अच्छा माशा लग चल रहा है तो यह देख सकते हैं इतना अच्छा खिचडा और खाने में बहु कोड़े की नियाज हो कोई भी चीज हो मैं यहां पर जाना बिलकुर भी नहीं भूलती हूं और मुंबई में मुहमद अली रोट पर इन लोग रहते हैं और मेरी सिष्टर बहुत अच्छी है वो हमेशा हम लोगों को बुलाती हैं तो यहां पर आप मुझे भी देख सकते है और वो हमेशा ऐसे भी हमें बुलाती हैं लेकिन मैं नहीं जा पाती हूं मेरे घर में बहुत सारे काम होते हैं तो हम सब यहां पर खाना खा रहे हैं और आज सब के साथ में खाना खाने का मज़ा ही अलग था और यहां पर आप देख सकते हैं शीर कॉर्मा जो कि शीर कॉर्म बहुत अच्छा बना था बहुत टिस्ट्दी बना था और यीद का दिन है तो शीर कॉरबा तो जरूर बनाना HEY पड़ता है और जब तक शीर कॉरबा ना हो तो मज़ा नहीं आता है तो यहां पर मेरी कोरुमांजी ने मुझे टीजाइक की बहु जो के बहुत ज्यादा अपनी ज़ास को प्यार करती हैं। मोहबत करती हैं, तो यह देख सकते हैं इनका बバर्ट डे था तो इतना प्यारा सा तोफा ले कर आई हैं इनके लिए बहुत महंगी वाली चपल और पर्स तो देख सकते हैं कि यह इतनी प्यारी चपल थी जो कि कैमरे में बिल्कुल अच्छी नहीं आ रही है एक पुरी डाइमेंड से और मोतियों का काम है जो कि इतने नजर नहीं आ रहा है लेकिन बहुत अच्छी चपल थी और बह व्लॉग में भी देखा था तो अभी आने वाले व्लॉग है बहुत अच्छे तो वह हैं वली में के वह भी आप जरूर देखिएगा यहां पर मेरी सिष्टर दे रही मेरे बच्चों को इदी मुझे भी इदी दिया है तो सबको अलग है तो शाकिप की इदी है और शोंगो हमारे से जो छोटे थे हमने उनको इदी तो अब हम पहुंच गये हैं सेंडस रोड इस्टेशन और रात के बज रहे हैं दस तो अब हम अपने घर पर जाएंगे तो मैंने सोचा चलिए चलने का भी वीडियो बना ले ताकि आपको पता चले कि हम कितने बजे घर पर हैं आप रात को कितने बजे भी जा सकते हैं तो मेरी मुमानी मेरे साथ में आई थी और वो ट्रेन में मेरे साथ ही थी और यह देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग थे ट्रेन में लेडिस डबा था और बहुत आराम से गय आराम से आगए मुंबई में कोई डर नहीं है रात को कोई डर नहीं होता है तो इस तरीके से मेरा प्यारा सा व्लॉग आपको अच्छा जरूर लगा होगा और आप बाहर इस्टेशन के आने के बाद मैंने यहां से अपने लिए खारी बटर याने अपने बच्चों के लिए मैंने खरीदा अपने गर के लिए और यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा तो यहां पर लेने मुझे कौन आये आपको दिखाते हैं तो शाकीप मुझे लेने आये थे और मेरे इस वीडियो को आप लाइक जरूर करिएगा सब्सक्राइब करिएगा ताके मैं अच्छे-च्छे वीडियो मुंबई के आपके साथ शेर करती रहूं और यह वीडियो को आप लोग अगर पसंद करते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप हमारा वीडियो आपको कैसा लगा और आप आज है 14 अप्रेल और मुंबई बहुत अच्छा सजा हुआ है अम्बेटकर जी का जनम दिन है आपको हमारे चोटा सा व्लॉग कैसा लगा व्लॉग पसंद है तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब लाइक कमेंशर जरूर करना और एक नए फ्रेश उडियो करें इंतिजार अधिकली अलाफिस जीक्षे